नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को एनसीईआरटी बुक class 9th सामाजिक विज्ञान चैप्टर छः लोकतांत्रिक अधिकार पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, इनमें से कौन सा मौलिक अधिकारों के उपयोग का उदाहरण नहीं है? क, बिहार के मजदूर का पंजाब के खेतों में काम करने जाना। ख, ईसाई मिशनों द्वारा मिशनरी स्कूल की श्रृंखला चलाना। ग, सरकारी नौकरी में औरत और मर्द को समान वेतन मिलना। घ, बच्चों द्वारा माँ बाप की संपत्ति विरासत में पाना। उत्तर क, बच्चों द्वारा माँ बाप की संपत्ति विरासत में पाना। प्रश्न नंबर दो, इनमें से कौन सी स्वतंत्रता भारतीय नागरिकों को नहीं है? क, सरकार की आलोचना की स्वतंत्रता। ख, सशस्त्र विद्रोह में भाग लेने की स्वतंत्रता। ग, सरकार बदलने के लिए आंदोलन शुरू करने की स्वतंत्रता। घ, संविधान के केंद्रीय मूल्यों का विरोध करने की स्वतंत्रता। उत्तर ख, सशस्त्र विद्रोह में भाग लेने की स्वतंत्रता, सरकार बदलने के लिए आंदोलन शुरू करने की स्वतंत्रता। घ, संविधान के केंद्रीय मूल्यों का विरोध करने की स्वतंत्रता। प्रश्न नंबर तीन, भारतीय संविधान इनमें से कौन सा अधिकार देता है? क, काम का अधिकार। ख, पर्याप्त जीविका का अधिकार। ग, अपनी संस्कृति की रक्षा करने का अधिकार। घ, निजता का अधिकार। उत्तर ग, अपनी संस्कृति की रक्षा का अधिकार। प्रश्न नंबर चार, उस मौलिक अधिकार का नाम बताएं जिसके तरह तहत निम्नलिखित स्वतंत्रताएं आती हैं। क, अपने धर्म का प्रचार करने की स्वतंत्रता। ख, जीवन का अधिकार। ग, छुआछूत की समित समाप्ति। घ, बेगार पर प्रतिबंध। उत्तर क, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। ख, व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार। ग, समानता का अधिकार। घ, शोषण के विरुद्ध अधिकार। प्रश्न नंबर पाँच, लोकतंत्र और अधिकारों के बीच संबंधों के बारे में इनमें से कौन सा बयान ज़्यादा उचित है? अपनी पसंद के पक्ष में कारण बताइए। क, हर लोकतांत्रिक देश अपने नागरिकों को अधिकार देता है। ख, अपने नागरिकों को अधिकार देने वाला हर देश लोकतांत्रिक है। ग, अधिकार देना अच्छा है पर यह लोकतंत्र के लिए जरूरी नहीं। उत्तर बयान क अधिक वैध है। अपने नागरिकों को अधिकार देने वाला प्रत्येक देश चाहे लोकतांत्रिक न हो, किंतु लोकतंत्र के लिए यह आवश्यक है कि वह अपने नागरिकों को अधिकार प्रदान करे। प्रश्न नंबर छः, स्वतंत्रता के लिए यह स्वतंत्रता के अधिकार पर ये पाबंदियां क्या उचित हैं? अपने जवाब के पक्ष में कारण बताइए।
क, भारतीय नागरिकों की सुरक्षा कारणों से कुछ सीमावर्ती इलाकों में जाने के लिए अनुमति लेनी पड़ती है। ख, स्थानीय लोगों के हितों की रक्षा के लिए कुछ इलाकों में बाहरी लोगों को संपत्ति खरीदने की अनुमति नहीं है। ग, शासक दल को अगले चुनाव में नुकसान पहुँचा सकने वाली किताब पर सरकार प्रतिबंध लगाती है। उत्तर, क, नागरिकों की जान माल की रक्षा के लिए क उचित है। ख, अनुचित है क्योंकि ख, स्वतंत्रता के अधिकार पर अतिक्रमण करता है। ग, अनुचित है क्योंकि बोलने व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन करता है। प्रश्न नंबर सात, मनोज एक सरकारी दफ्तर में मैनेजर के पद के लिए आवेदन देने गया। वहाँ के किरानी ने उसका आवेदन लेने से मना कर दिया। कहा, झाड़ू लगाने वाले का बेटा होकर तुम मैनेजर बनना चाहते हो? तुम्हारी जाति का कोई कभी इस पद पर आया है? नगर पालिका के दफ्तर जाओ और सफाई कर्मचारियों के लिए अर्जी दो। इस मामले में मनोज के किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन हो रहा है? मनोज की तरफ से जिला अधिकारी के नाम लिखे एक पत्र में इनका उल्लेख करें। करो। उत्तर, मनोज के मामले में समानता के अधिकार तथा स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन हुआ है। प्रश्न नंबर आठ, जब मधुरिया संपत्ति के पंजीकरण कराने दफ्तर में गई तो रजिस्ट्रार ने कहा, आप अपना नाम मधुरिमा बनर्जी बेटी ए के बनर्जी नहीं लिख सकती, आप शादीशुदा हैं, आपको अपने पति का ही नाम देना होगा। फिर आपके पति का उपनाम तो राव है, इसलिए आपका नाम भी बदलकर मधुरिमा राव हो जाना चाहिए। मधुरिमा इस बात से सहमत नहीं हुई। उसने कहा, अगर शादी के बाद मेरे पति का नाम नहीं बदल तो मेरा नाम क्यों बदलना चाहिए? अगर वह अपने नाम के साथ पिता का नाम लिखते लिखने लिखते रह सकते हैं तो मैं क्यों नहीं लिख सकती? आपकी राय में इस विवाद में किसका पक्ष सही है और क्यों? उत्तर, मधुरिमा सही है। उसके व्यक्तिगत मामले पर प्रश्न करके तथा उसमें दखल करके रजिस्ट्रार उसके स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन कर रहा है। साथ ही अपने पति का नाम अपनाने का प्रश्न सामाजिक मान्यताओं पर आधारित है, जो महिलाओं को कमरत तथा कमजोर मानता है। मधुरिमा को अपना नाम बदलने के लिए बाध्य करना समानता के अधिकार तथा धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन है। प्रश्न नंबर नौ, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के पिपरिया के हजारों आदिवासी और जंगल में रहने वाले लोग सतपुड़ा राष्ट्रीय पार्क, बोरी वन्यजीव अभयारण्य और पचमढ़ी वन्यजीव अभयारण्य से अपने प्रस्तावित विस्थापन का विरोध करने के लिए जमा हुए। उनका कहना था कि यह विस्थापन उनकी जीविका और उनके विश्वासों पर हमला है। सरकार का दावा है कि इलाके में विकास और अन्य जीवों के संरक्षण के लिए उनका विस्थापन जरूरी है। जंगल पर आधिकारिक जीवन जीने वाले की तरफ से राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग को एक पत्र इस मामले पर सरकार द्वारा दिए जा रहे, दिए जा सकने वाले संभावित जवाब और इस मामले पर मानवाधिकार आयोग की रिपोर्ट तैयार करो। उत्तर, इस प्रश्न का उत्तर स्वयं देने का प्रयास कीजिए। प्रश्न नंबर दस, इस अध्याय में पढ़े विभिन्न अधिकारों को आपस में जोड़ने वाला एक मड़ मकड़ जाल बनाएं, जैसे आने जाने की स्वतंत्रता का अधिकार तथा पैसा चुनने की स्वतंत्रता का अधिकार आपस में एक दूसरे से जुड़े हैं। इसका एक कारण है कि आने जाने की स्वतंत्रता के चलते व्यक्ति अपने गांव या शहर के अंदर ही नहीं, दूसरे गांव, दूसरे शहर और दूसरे राज्य तक जाकर काम कर सकता है। इसी प्रकार इस अधिकार को तीर्थाटन से जोड़ा जा सकता है, जो किसी व्यक्ति द्वारा अपने धर्म का अनुसरण करने की आज़ादी से जुड़ा है। आप इस मकड़जाल को बनाएं तथा तीर के निशान से बनाएं कि कौन से अधिकार आपस में जुड़े हैं। हर तीर के साथ संबंध बताने वाला एक उदाहरण भी दें। उत्तर, नीचे दिए गए चित्र की सहायता से अपना स्वयं का मकड़जाल बनाएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.